कि सरकार ने आत्म निर्भर भारत का सबसे बहतरीन उधारन बजट के जरीए से दे दिया है और पूरी तैयारी कर ली है कोरोना काल में जिस तरीके से अर्थव्यवस्ता प्रभावित हुए उसको ट्राक पर लाने के लिए पूरी कोशिश की गई हमारे साथ इस समय हम पैनलिस्ट जुड़ चुके हैं जिनके माध्यम समय जानने की कोशिश करेंगे किसका कितना फायदा किसको मिलेगा और कैसा यह बजट रहा है और किसको कही न कहीं हताशा भी पराप्त हुई है इस पर भी चर्चा करेंगे हमारे साथ जुड़े हैं देविन्द रक पूर्ज योकी चार्टेर्ट अकाउंटेंट हैं में हमारे साथ एम के रोरा चुड़े हैं जो पूर्ज चेरमेन है आई सी ए आई नायडा से बहुत बहुत शुक्री आप दोनों कर सर अमारे साथ जुड़ने के लिए सबसे पहले देवेंद्र कपूर जी आपके पास आएंगे जब हम इस पचट को देखते हैं तो इसमें निश्चित तौर पर बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जो नाइन लगे जो बहुत अच्छे लगे जिसकी जरीए से यह पता चल रहा है कि किस तरीके से दूरदर्शिता रखते हुए सरकार ने बहुत आगे तक का सोचा है वहीं कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिनसे कुछ सेक्टर्स को जरूर हताशा प्राप्त होगी क्योंकि खास तरपार अगर हम टेक्स को लेकर के का हैं तो लोगों की तरफ से एक उमीद रहती है कि टेक्स रिलीफ थोड़ी सी हर बजट में सरकार की तरफ से दे दी जाएगी इस बार ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला है, मेरी राय में इससे चाबज़ट हास पर जिस दिथी से हमारा देश बुरा विश्वाह बुज्व गुजरा है इससे भैदर बजट हो नहीं सकता हमारी मानिये भित्मद्री मंत्रीन ग्रोफ को भी ध्याνη में रख़ए और लोगों की से बैसा चोड़ा है और ऐसको ऑन्हों आपने बजर वाशन में इक हम डिका कि हम लोग टेक्स्ट नहीं ब suisना रहें इस सिस्टम लोगों की बहुत अप्रेशन थी जो हर बजट में होती है कि कैपिटल गेम टेक्स लग जाएगा कई तरी के गिने रेट बर जाएंगे और कोई टेक्स को लेके तो बहुत ही अप्रेशन थी वह कोई भी चीज मानिये वित्यमंत्री ने इस बजट में नहीं कई य के वधाई के पात्र हैं